दुनिया का अनोखा फ्रीज जहां पेट भढ़ने के लिए मिलता है फ्री में खाना नमस्कार मैं निहा परिहार और आप देख रहे हैं हमारा खास कारेकरम सेर सपाटा हम अपने डेली रूटीन की बात करें तो खाने का सामान किचन के साथ सभी फ्रीज में रखते ही हैं ऐसे में भूक लगने पर हर कोई सबसे पहले घर के फ्रीज को खोलता है मगर सडक पर घूम रहे बेसहारा वा गरीब लोग भोजन ना मिलने के कारण कई दिनों तक भूके रहते हैं ऐसे में ही जॉर्डन में एक व्यक्ती ने इन लोगों के लिए नीले रंका रेफ्रीजेटर रखा है इस फ्रीज में से कोई भी कभी भी खाने की चीजे ले सकता है साथ ही दूसरे लोगों की सहता के लिए इसमें बाकी के लोग खाना पर जरूरत का सामान रख सकते हैं तो चल ये जानते हैं इसके बारे में विस्तार से इसकी शुरुआत स्पॉर्ट्स पांडेशन के संथापक आहान खान ने की थी जॉर्डन में वूमन संग स्ट्रीट पर होकी एकेडमी के बाहर एक नीले रंका फ्रीज पढ़ा है इसे sports, foundation के संस्थापक अहान खान ने लोगों की सेवा के लिए रखा है बात इस freeze में पड़े सामान की करें तो इसमें biscuit, noodles वा भोजन के packet बने पड़े मिलते हैं इसके अलावा मोजे और दोलिये के packet भी इसमें मिल जाते हैं ऐसे में गरीब, बेसहारा वा जरूरतमन लोग बिना किसी परिशानी से इसमें चीज़े निकाल कर इस्तिमाल कर सकते हैं फिल्म से मिला और इंडिया एसोशियेट प्रेस की रिपोर्ट के अनुसार आहान खान को इस freeze को रखने का आइडिया एक फिल्म से मिला था उन्होंने पिक्चर में एक सीन देखने के बाद जरूरतमंदों की मदद करने का निश्चे किया फिर लोगों के लिए निले रंग का एक सामुदाई क्रेफरीजेटर लाकर वहां रख दिया लोगों को freeze अपने घर जैसा ही लगे इस freeze को लेकर आहान का कहना है कि जिस तरह हम अपने घर में खाने के लिए freeze को खोलते हैं उसी तरह लोग भी इसे अपना समझे साथ ही वे कहते हैं कि इस सड़क पर चलने वाला हर कोई उनका समुदाई है ऐसे में यह उनका घर होने के नाते इस freeze का अस्तमाल कर सकते हैं बस लोग इसे खोले और अपनी भूब को शान करें साथ ही अगर किसी के पास ज़्यादा समान है तो वे उसे इस freeze में रख भी सकते हैं और जरूरत मंदों की जरूरत को पूरा कर सकते हैं नीला रंग होने की वज़े से freeze खूब चर्चा में है इस नीले freeze की इंटरनेट पर खूब चर्चा हो रही है इसमें ये उंग नाम के एक वैक्ती ने बिस्किट, इंस्टेंड नूडल्स और स्नेक्स से भरे प्लास्टिक बैक रख कर कहा कि जिन्दगी में अच्छा काम करने के लिए बड़ा आदमी होना जरूरी नहीं है कोई चोटा काम करके भी हम अपने अंदर की तयार दिखा सकते हैं साथ ही संसार में अपना योगदान दे सकते हैं बात इस फ्रीज की करें तो इसमें जरूरत से अधिक खाना मिलेगा ऐसे में जो गरीब वा जरूरतमन लोग बिना किसी संकोच के इसमें से सामान लेकर अपनी भूग को शांत कर सकते हैं इसलिए ये फ्रीज हमेशा से ही भरा रहता है सबी लोग अपने मुताबिक इसमें खाने का सामान रख जाते हैं ऐसे में 24 घंटे में ये फ्रीज गरीब वा भूग के लोगों की सेवा में लगा रहता है अगर आप यहां जाना चाते हैं या फिर घूम कर आए हैं तो हमें अपना एक्सपीरियन्स शेयर कर सकते हैं अगर आप ऐसी किसी जगह पर हमें वीडियो बनेवादां चाहते हैं तो हमें कमेंट बाक्स में जरूर बताएं और अधिक जानकारी के लिए देख रही हमारा चैनल मेडिया दर्बार खन्यवार